ओम शान्ति आज का विशे माम्मा की पालना का है बड़े खुशी की बात है और गर्ब की बात है कि हमारे परिवार का जन्मी माम्मा द्वारा हुआ है जैसा कि साथ सुना होगा आप सभी ने कि मम्मा लखनव में आई हुई थी और अमारे लौकिक पिता जी क्लास में बैठे थे तो मम्मा ने बोला कि कौन है जो शिव बाबा का संदेश जन्जन को देगा और जिन आत्माओं ने आधा कल्ब से वर्षा खोया है वो बाप से अपना वर्षा ले लेंगे तो जो भी भाई बैन क्लास में बैठे थे वो सब शांत थे जो हाथ उठा वो हमारे पिता जी का उठा तो मम्मा ने का अच्छा क्लास के बाद मिलना जब किलास के बाद मिले, तो ममा से पूछा, ममा हम देंगे संदेश, तो ममा ने का नहीं जाके अपने गर में चैटी बिगन से ठोम, अपने परिवार को ये ग्यान पहले दो, तो मम्मा के द्वारा ही चित्र मुरली सब लखनव से मिला तो ऐसे ही कहेंगे कि मम्मा निमित बनी हमारे पुरे परिवार को बाबा का बनाने में और जब मैं इस ग्यान में आई और बाबा के पास गई तो मम्मा जो है मैंने पहली बार मम्मा को देखा उसके पहले नहीं देखा था जब देखा तो मुझे बहुत इतना खींच होई ममा से इतने आकरशन थी ममा के अंदर ममा का जो व्यक्तित था ममा के चेहरे पे जो तेज था जो एक सौमेता थी वो देख करके लग रहा था कि बस ममा को देखती जाओं देखती जाओं और मैं क्लास में बैठके ममा को देखती रही देखती रही जा कि ये बच्ची तो बहुत जैसे तो फ्यासी है, फिर ममा ने मुझे बुलाया और ममा ने जब बुलाया तो बाबा ने परिचे कराया तो ममा कहती है कि दुनिया के अंदर मा बच्चे को बाप का परिचे कराती है और यहां बाप मा का परिचे करा रहा यह वंडरफुल बात है ड्रामा में तो बाबा ने मेरा पूरा परिचे ममा को दिया कि मैं कैसे ग्यान में आई कैसे बाबा लेके आए तो भावा ने सारा ममा को सुनाया तो मुझे भी लगा कि बात तो सही है कि मा ही बच्चों को परिचे कराती है पिता जी का पिता जी की गोद में देती है लेकिन यहां पिता जी अपने बच्चों का परिचे मा से करा रहे है तो मम्मा ने एकदम मुझे आगे बुलाया और बुला करके मेरा हाथ पकड़के गोदी में बिठा लिया बहुत प्यार किया इतना प्यार किया इतना प्यार किया कि आँसु आ गए तो फिर मम्मा जो थी मैंने अहनगो किया जैसे कि मम्मा के अंदर एक बहुत शक्ती है तब सकाज शब्द का ग्यान नहीं था लेकिन ये लग रहा था कि मम्मा से कुछ हमें उर्जा मिल रही है ताकत मिल रही है और मम्मा का जो गोथ थी मम्मा का हाथ पकड़ा मैंने तो लगता था मम्मा कोई रुई की बनी हुई है फॉर्म की बनी हुई है हड़ी तो लगी नहीं रही थी कि कोई हड़ी का भी है तो ऐसे लग रहा था कि बस मम्मा की गोद में बैठे रहे तो मम्मा एक जैसे सीतला देवी के रूप में सीतल छा आत्मा को महसूस हो रही थी मम मां के द्वारा बहुत सितलता मिली, ऐसे लग रहा था, जैसे कोई प्यासे को जरने का ठंडा पानी मिल गया हो, या कोई तपते हुए को एक तरवर की छाया मिल गई हो, तो बहुत मुझे अच्छा लगा, इतना अच्छा लगा, और मैं भी मम्मा की गोदी से नहीं उतर रही थी, और मम्मा भी प्यार करती जा रही थी, और ये तो सुना था कि मम्मा जगत माfunded है, मातेश्वरी जगतमबा आखे और ब्रह्माद सुरसती के द्वारा इस यग्जी की स्थापना शिरिष्टी के नौनिर्माण में ब्रह्माद सुरसती का रोल है, तो सरसाती माझो विद्या की देवी तो मुझे भी लगा कि मम्मा इतनी प्यारी है, अच्छी है तो साथ साथ इसी कारण ही बाभा ने मम्मा के सिरपे ग्यानामृत का कलश रखा और मम्मा को जब मैं देखा तो मुझे ऐसे ही महसूस हुआ कि मुरे को कल्प कल्प ये माँ मिल गई है यही मेरी माँ है और अपनी लोकिक माँ तो याद भी नहीं आई, कोई नहीं याद आया तो मम्मा और बाबा बस मुझे दोनों ही मिल गई है फिर मम्मा ने बहुत प्यार किया मम्मा ने का अच्छा तो मम्मा ने बहुत प्यार से मेरे से बातें की और एक विशेष्टा देखी कि मम्मा मैं इतनी छोटी थी मुझे तुम नहीं कहा हमारे घर में भी सभी तुम तुम कहके बात करते थे बड़े लेकिन मम्मा इतनी महान सारे विश्यों की जगत माता और मुझे आप कह रही है तो बहुत ही जैसे कि मुझे शरम सी लग रही थी कि मम्मा इतना सम्मान दे रही है और आप कहे के बात कर रही है फिर मम्मा के अंदर रहते रहते मदुबन में साथ में मैंने बहुत विशेशताई देखी कि मम्मा जितना ही गंभीर थी बहुत गंभीर थी मम्मा में जरा भी हलकापन बोलने में चालने में चलने में कहीं नहीं लगता था तो जितना वो गंभीर थी उतना ही मम्मा बहुत रम्रीक भी थी बहुत रम्रीक थी मम्मा से कभी भै नहीं लगता था अच्छा लगता था मम्मा के पास जाना बैठना और मम्मा के साथ रहना बहुत अच्छा लगता था तो मैंने देखा कि मम्मा के वल सरस्ती नहीं है विद्या की देवी क्योंकि मम्मा के जो वाक्य होते थे जो सिक्षा होती थी वो एक तरह से जैसे गुरू की सिक्षा अब सिक्षा में सिक्षा जैसे कहा जाता है कि जैसे केले के पात पात में पात होता है तो मम्मा की बात में भी इतनी गोहियता होती थी कि उस केतना ग्यान में ग्यान है भरा हुआ है तो मम्मा के अंदर इतनी गहराई थी अंदर से जैसे कोई सागर की गहराई और मोतियों से भरा हुआ है बाबा की तो बोलने में लहरा ही लगती थी लेकिन मम्मा की एकदम शीतल और बहुत ही शांती की लगती थी सायद इसले सीतला देवी नाम पड़ा है अगर मा विद्या की देवी सुरसती है तो सीतला मा भी है बच्चों को सीतल करने वाली कोई कितना जोश में हो कोई कारण से उखड़ा हुआ हो तो देखा है मम्मा उनको दिरिष्टी देते देते एकदम शांत कर देती थी सीतल कर देती थी और वो भी बिलकुल सीतल हो जाता था और मम्मा जैसे दिखाया है अपने संगम पर की स्वरसती गुप्त है दो नदियां तो दिख रही है गंगा जमना पर स्वरसती गुप्त है वास्तों में मम्मा का हर बात गुप्त होता था जैसे कोई डिश्टर्ब है मम्मा से बात कर रहा है तो मम्मा उसकी बात को सुन करके समा लेती थी जैसे गुप्त तो कुछ सुनाई नहीं है, हाई नहीं, और कभी भी किसी को यह नहीं कहती थी, देखो यह डिश्टर्ब है या कोई बात है, केवल वो जाने और मम्मा जाने, तो इसलिए साद सुरसती को गुप्तरिती से दिखाया, और मम्मा कभी भी अपना किया हुआ वर्णन नहीं करती थी, मम्मा बहुत थी आतम अभिमानी, अश्रीरी, अव्यक्त रूप से, एक बार मम्मा बैंगलोर गई थी सेवा पर, जब बैंगलोर से लोट करके आई, तो बाबा ने कहा, मम्मा तुम इतनी प्रजा बना करके आई हो, तो कितके खाते में जाएगा, तुमारे कोई श्रेह इतनी सेवा किया है, और बाबा तो यहां बैठा हुआ है, तो मम्मा ने कहा, नहीं बाबा, मेरी प्रजा नहीं है, वो आपके ही राज में आएगी आप विश्व माराजन बनेंगे तो मेरी बनाई हुई प्रजाभी आपके ही राज में आएगी मेरी नहीं है ममा जैसे कोई अभिमान नहीं कि मैंने इतनी सेवा की इतने अच्छे को निकाला तो बाबा ने का कोई बात नहीं है अगर मेरे हिस्से में आएगी मैं भी शुमारा जन बनूँगा तो मम्मा आप भी शुमारा नी बनेंगी तो कहा गया है कि राज राजा का और हुकम रानी का तो हुकम तो मम्मा आपका ही चलेगा सतियुग में तो ऐसे चिटचैट मम्मा बाबा की चल रही थी पर मम्मा को कभ कुझे मुझे महिमा करे कि मममा बहुत सेवा करके का अई है, तो इतने निरहिंकारी मममा थी, और मममा को हर कारिये मैंने सब कुछ अपने आखों से देखा, ममममा इतनी शक्ति-शाली भी थी, कि अगर किसी के अंदर कोई कमी कमजोरी है तो मम्मा बात करके दिरिष्टी दे के उसकी कमजोरी को खतम कर देती थी तो एक तरह से मम्मा का काली रूप भी था मम्मा की दिरिष्टी से मम्मा की शक्ती से जैसे कहते ना काली ने असरों का संगार किया तो आसरी संसकार का संघार मम्मा कर देती थी और वो आत्मा अपने विकारों की बली मम्मा के अगे चोड़ देता था इसलिए साहत कलकत्ते में यादगार है कि मम्मा के उपर वहाँ पे जुझा है काली के उपर बकरे की बली चड़ाते पर यहां कौन सी बली चड़ाते जो मैपन की थी कि मैं करता हूँ मैं बोलता हूँ मैं जानता हूँ मैं कर सकता हूँ तो इसकी बली चड़ाई तो काली की ये बली है जो मैपन है जो बकरे की एक जनमजात बोली है कि मैपन को बली चड़वा देती थी और हर कारी में मम्मा प्रभीन थी और हर कारी करने को तयार थी क्लास के बाद में कभी सबजी काटना होता था कभी मसाला कूटना होता था बहुत बड़े-बड़े लोहे की माम दस्ते थे और जो मुशली थी बहुत बड़ी-बड़ी कूटने वाली थी तो उसमें मशीन के मसाले नहीं होते थे पिसे वे मोटी-मोटी हल्दी, मिर्चा, धनिया, सब कूटा जाता था तो बाबा भी हाथ लगाते थे, मम्मा भी कूट दी थी फिर सब भाई बेन देखके पहुंच जाते थे एकदम विजिलिक तरह खबर पहुंच थी कि ममा मसाला कूट रही है, बाबा मसाला कूट रही है, सबजी काट रही है तो साब हम लोग पहुंच जाते थे तो ममा ने कहाना जैसा करम हम करेंगे हम को देखके दूसरे करेंगे तो ममा ने कहके नहीं काम कराया ममा ने करके दिखाया हर कारिये करके दिखाया और यहां तक कि ममा जब बाबा मुरली चलाते थे तो बहुत ध्यान से सुनती थी बहुत ध्यान से और एक एक बात को एक एक बात को अपने अंदर उतारती जाती थी उसका मनंच चिंतन करती थी तो जैसे बाबा कहते थे तुम्हारी मा बच्चों के लिए माजून तयार करती है उसको सुन करके बहुत सरल करके सरल सब्दों में फिर मम्मा सुनाती थी तो पहले मम्मा अदा घंटा सुनाती थी क्लास में फिर उसके बाद बाबा जाके मुर्ली चलाते थे तो ममा पहले योग करा के क्लास करा लेती थी और ममा बाबा का भी बहुत रिस्पेक्ट करती थी हाँ के सिवाए हाँ जी जी बाबा, जी बाबा, जी बाबा कभी ऐसा कुछ नहीं जो बाबा ने कहा तो वो जी बाबा कहके सब सुन लिया और धारन कर लिया वो सारा कारे करती और बाबा के लिए भी बहुत था कि बाबा की कोई बात अगर ममा ने सुना तो वो उसको तुरंट फॉलो करती थी एक-एक बोल बाबा के वरसंस को वो हीरा समझ के अपने दिल रुपी तिजोरी में समा लेती थी और ममा को यग्य से बहुत प्यार था जितना बाबा से प्यार उससे ज़्यादा यग्य से प्यार और इतना प्यार था कि जब सवेरे गुरुवार का दीन आता था ममा अपने हाज से भोग बनाती थी कहती थी कि देखो मैं भी कही बार बोला भोली दादी बोलती थी, मम्मा मैं बना लूँगी, आप मुरली जाके सुनाओ, मम्मा कहती थी नहीं, तुम तयारी करके रखो, तो पहले मम्मा भोग बनाती थी, फिर क्लास में जाती थी, तो मम्मा ने कहा कि किसी का विदेश से भाई आए, पिता जी आए, रिष्टेदार आए, तो वो जो है, अपने हाज से प्यार से भोजन खिलाएंगे, वो तो करके तीन साल के बाद आएगा, दो साल के बाद आएगा, और हमारा माता, पिता, बंदू, सका, सत्गुरू, वो जो सब है, वो तो 5000 साल के बाद आया है, तो परमधाम से इतना दूरी से आया है, त ममा बहुत प्यार सिजले बाबा के लिए भोग तयार करती थी और अपने हाथों से तयार करके थाली में रख करके उसके बाद जाके ममा मुरली सुनाती थी तो इसी तरह से बहुत ममा को प्यार था और एक बार क्या हुआ कि कितनी ममा को कदर थी पालक थी तो मैं पालक को साफ कर रही थी तो मैंने तो उपर उपर के पत्ते तोड़ दिये और उसके नीचे जो छोड़ी पत्तियां निकली होती ना किले वो छोड़ दिया तो पूरी पाला की गाय को खिला दी जाती थी तो उसका तो कोई मुझे कदर नहीं था फिर ममा ने उसमें से सम्में से तोड़ा न ममा की उस सीख से ये सीखने को मिला कि कोई भी चीज नहीं बरबात करनी एक पत्ती भी बेकार नहीं जाने देना है, क्योंकि वो यग्य का है. तो इसी प्रेकार बम्मा एक एक बास सिखाती रही, सिखते रहे पिर एक दिन मामा ने मेरे से पूछा कि तुम जो मुरली सुनती हो तो किस इस्थिती में बैठ के सुनती हो मैं चुप थी क्योंकि वैसे तो आगे कन्याओं को बिठाते मैं भी आगे बैठी थी और सभी पीछे बैठते थे, पहली लाइन हमारी होती थी तो मैंने कुछ नहीं बोला ममा ने कहा देखो जब भी मुरली सुनो अवियक्ति स्थिती में अश्रीरी हो के सुनो और एक काग्र हो के सुनो और सुनाने वाले के आखों में आख मिला के सुनो और उसको धारन करो अगर एक काग्रता से नहीं सुनेंगे दिरिष्टी से दिरिष्टी नहीं मिली होगी तो बीच में माया क्या करेगी वे मुरली का जो है न भोजन वो खा लेगी और जब वो खा लेगी तो माया हो जाएगी तंदुरुस्त और तुम्हें तो खुराक मिलेगी नहीं कि अबल बैठके सुन रही हो तो तुम पढ़ जाएगी कमजोर तो माया खाके तंदुरुस्त होके फिर तुम्हारे पर लड़ाई करेगी वार करेगी जैसे ममा ने कहा कोई ड्रिल टीचर होता है जब वो ड्रिल कराता है तो करने वाले बिलकुल अटेंशन से उसी तरफ ध्यान रखते है अगर उनकी नजर इधर उधर चली गई तो वो वैसा ड्रिल नहीं कर सकते है बिलकुल नहीं कर सकते है पे इस तरह से वो भी समझ में आया कि भम धै मुर्ली के टाइम पर किस प्रकार से और किस अवस्ता से मुर्ली को सुनना है तो एक बारी मम्मा एका नामी की भी उतार थी तो एकाणामी सिखाने वाली तो उस समय मदवन में इतना कोई संपनता नहीं थी इतना जिस आज बहुत ही हमें दिखाई देता है और कैसे एकाव नामी से यग्ये चलता था तो ममा ने सभी को सभी जो रहने वाले थे और मैं भी गई थी तो एक बट्टी साबुन कपड़ा दोने का मिलता था मास भर में और एक मिलता था इस नान का और जोकि वहां पे इतनी खुशकी होती है आबु में जो पर्मानेंट रहते तो उनके स्कीन भी खुशक हो जाते थे तो उनको सरसों का तेल मिलता था कि बदन में लगा लेंगे तो खुशकी नहीं होगी तब कोई body lotion और body cream नहीं होता था सरसों का तेल मिलता था तो मेरा जो बाव सी क्योंकि हापते में एक बार विश्वरतन दादा भाईयों के कपड़े की भट्री चड़ाते थे और एक बार बहनों के कपड़े की चड़ाते थे तोड़ा अगरा डालके भट्टियां जलाके पकाया जाता था और विशुरतन दादा फिर जैसे धोबी का पाटा होता था उस पे पीटते थे और सब कपड़े को पानी से दोके निकालते थे तो मेरी जो साबुन की भट्टी थी वो तो तीन हपते में खतम हो गई तो मैंने ब किया है मौने का कैसे धोती हो फिर ममा ने सिखाया ममा ने कहा देखो कपड़ा पूरा नहीं खराब होता है गंदा नहीं होता है नीचे का जो बॉडर है किनारी है वो गंदी होती है और बिलाउज का कफ और कालर गंदा होता है तो बताया ममा ने से उठा के पला और ऐसे ऐस पूरी शाड़ी का करके दिखाया, तो ऐसे हाथ में पकड़ो, और साबुन को पानी लगाके, इसे हाथ से पोच्च के पर शाबुइबू, तो सारी जो किनारे गिए, जरिए से साबुन में साफ हो गई, और हल्का साबुन लगाकर, फिर तुमारे सब दुल गए तो ऐसे कफ़ लगा हो भिला हुज का तो ज़्यादा नहीं खर्चा होगा जब मैंने करके देखा तो जो मेरा एक हपता पहले बट्टी खतम होई थी और एक मास आगे मुझे मिलेगी वो मेरी चार हपते के बजाए पांच हपते वो मेरे साबुन की बट्टी चली इस तरह जो ममा ने सिखाया कि कैसे बस्तर धोना है और कैसे कम खर्च वाला नशीन यगी का जादा बेश्टेज नहीं करना है अच्छा आप तेल है थोटा तेल मिलता थोड़ा सा मिलता तो ममा ने सिखाया नहीं ऐसे नहीं करो हाथ की अठेली पे पानी का बूंद डालो पहले फिर दो बूंद तेल डालके उसको हाथ में रगड के मिला लो फिर लगा लो तो वो तुमारा कम में हो जाएगा इस तरह से ममा ने हर चीज़ को किफायत एकोनामी से सिखाया तो वो भी वहाँ पर सीखा ममा से फिर एक दिन ऐसे बात आई तो ममा ने कहा कि देखो तुम कभी भी जूट नहीं बोलना लाइफ में एक सच्चाई का गुन धारन कर लो अगर सच्चाई है तो सफाई भी है और सफाई भी है तो इमानदारी भी है तो एक जो है अनेक गुनों को ले आएगी तो जूट रहेंगी और जूट बोलने वाले को तो बहुत बातें सोचनी पड़ती है वो यही भूल जाएगा उसको याद रखना पड़ेगा कि मैंने कौन सा जूट बोला था तो दुबारा वही बोले जो बात न बदल जाए तो जूट को याद करेंगे या शुबाबा को याद करेंगे तो कभी भी निडर हो करके सच्चाई कर देनी है यह ना सोचना डर के मारे की जूट बोल दे तो यह तुम अपनी लाइफ में धारन कर लो कभी भी पक्का गरो जूट नहीं बोलना है तो मम्मा का जो कहना होता था वो दिल के अंदर ऐसा उतर जाता था कि मुझे कोई दड़ परतिज्ञा करने की जरूरत नहीं पड़ी वो पक्का हो गया कि मुझे जूट नहीं बोलना है तो एक बार क्या हुआ कि समय पर जूट बोलना पड़ा मुझे वो क्यों बोलना पड़ा जब मैं कानपुर में आई तो यहां से दिल्ली से ट्रेन चलती थी अपर इंडिया गारी वो कलकत्ता सिधा जाती थी और कलकत्ता से चलती थी वो दिल्ली जाती थी आने और जाने का टाइम कानपुर में सेम था एक प्लैटफॉर्म पे जाने वाली खड़ी है तो दूसरा कलकत्ता से आने वाली खड़ी कभी कभी तो मुसाफिरों को धोखा हो जाता था अपर इंडियां बैठना कुली बिठा देता था dusty तो वहाँ पे क्या था कलकत्ता से जपनी रधादी रहे है ना उनकी मदर जारी थी कलकत्ता से मदभन दिल्ली से ट्रेن बदलना था तो रास्ते में कानपूर से लेके दिल्ली तक कोई ऐसा इस्टेशन नहीं था जहां भोजन मिल सकें तो चार बजे सबेरे मुझे भोजन लेके जानना था उनके लिए आप सोचिए उस जमाने में गैस चूला नहीं था पत्थर के कोहले शिगडी में जलाए जाते थे जिनको हैमर से तोड़ तोड़ के ज अखेल नहीं था तो आश्रम से दूर जाकर के जो रिक्षा मिलती थी बड़े चौराय तक जाते थे फिर वहां रिक्षा किया चार बजे मुझे प्लाटफॉर्म पर पहुंच जाना है टिकट लेके तो जब चार बजे पहुंचे पांच मिनट बादगारी आ गई जब भोजन लोटा देंगी तो जो दो बजे से उठकर के मैंने महनत की वह जाएगी बेकार और भूखी जाएंगी दिल्ली तक कोई जगा नहीं जहां से भोजन लें और सर्दी का दिन था तो मैंने बिना कुछ सोचे बिना समझे हाजिर जवाब जी भोग लगाया है और लगाय नहीं था तो उनको भी लग रहा था कि इतनी जल्दी कैसे लगा के लाई हो विश्वास नहीं हो रहा था फिर वोली सच बताओ तुमने लगाया है मैंने का सच कहती हूं मैंने लगाया है पक्का मैं खाऊं गोजन मैंने का आप खाईये निशिंतों के खाईये मैंने भोग और मैंने भोग लगाया नहीं था लेकिन उसके बाद से हमें इतना फाइदा हुआ उस जूट से कि आज कभी भी किसी के लिए भी मुसाफरी में जाना है किसको इस्टेशन भोजन देना है या कुछ भी यह तो पक्का बनाते जाओ और बाबा की थाली में निकालते जाहे बीच में कोई टोली भी बनती है साब बाबा को भोग लगाते हैं और लगाने के बाद ही वो सोईकार होता है तो वो जूट ने हमारे को इतना पक्का करा दिया कि उसके बाद मुझे हर काम एकुरेट करना कभी जूट नहीं बोला है वो मजबूरी में बोला मैंने लेकिन जो ममा ने बताया था सिखाया था तो ममा का रूपी सब कुछ सिखाने का था तो इसी प्रेकार से जैसे चलने में अगर किसी ने चप्पल की थोड़ी आवाज चली या चप्पल गिसट के चले तो सिंधी में ममा बुलाती दा रहो दा रहो जी ममा ये खितिर खितिर करके क्या चल रही हो खितिर खितिर माना हो कहते है न फटफट करके चल रही मम्मा कहती थी कि देवताओं की चाल नहीं है ये चपल को उठाए तुम चपल फटफट करो नहीं ऐसे पाऊं रखो जो पता भी ना चला है कोई चल रहा है इस धर्ती को दुख नहीं देना है मम्मा कहती थी तुम्हारी चाल से धर्ती को दुख नहीं पहुचना चाहिए तो वो चाल भी मम्मा ने सिखाया कि चपल को कैसे उठाना है कैसे पैर रखना है तो वो समय दिन में चट्टी होती थी जिसको चाकड़ी कहते ही यगी में और वो पट्टे वाली होती थी लकड़ी की कलकत्ता से आती थी तो वो चट्टी पहनना मम्मा ने सिखाया कि इसको पहन के भी चट्ट्ट की अवाज नहीं आनी चाहिए पाउं दबा के कैसे चलना होता है वो मम्मा ने सिखा दिया चलना तो ममा भी और बाबा पूरे येग्जी में चट्टी ही पहनी जाती थी जब कहीं बाहर निकलना है तब ही चपल पहनते थे चाहे किचन में जाना है कहीं जाना पूरे लान में भी सब जगा चट्टी पहन के चलते थे लकड़ी की होती थी तो इस तरह से मम्मा और बाबा सभी परिवार वाले पहनते थे तो चट्टी पहन करके आवाज नाए जिसको खड़ाओं भी लोग कहते हैं तो इतनी सांती से चलना वो मम्मा ने सिखाया और मम्मा कहती थी देखो कभी भी थकावट नहीं होनी चाहिए क्योंकि मम्मा सोयम अथक थी तो मम्मा ने कहा अलवेला पन आलस और थकावट ये अपने जीवन में कभी नहीं लाना है और ये भी बता है कि थकावट होती कब है थकावट होती नहीं है वास्तों में अगर उमंग में उस्सा में बाबा की शिरीमत अनुसार चल रहे हैं तो थकेंगे नहीं थकावट दो सब्दों से होती है दो कारण से होती है जब पता है कि कल की मेरी दिंचरिया बहुत टाइट है तो सबेरे संकल पाएगा कि आज दिन भर रेष्ट करने को तो मिलेगा नहीं बहुत वर्क है बहुत भाग दोड़ है तो थुड़ी दिर और लेट ले वो दिन का कोटा सबेरे पुरा करेंगे तो दिमाग में बैठा हुआ कि थकावट और चलिए वो भी नहीं हुआ तो सारे दिन जो वर्क किया तो रात को जब चार पाई पै जाएंगे तब सोचेंगे आज हमने बहुत काम को रिवाईज करेंगे और जहां रिवाईज किया वोई थकावट आ गई अगर रिवाइज नहीं किया तो थकावट नहीं आएगी तो ये भी मैंने प्रैक्टिकल में देखा कि थकावट का बाती है वो संकल्पों में आती है थकावट अपने सोच में आती है तो नहीं सोचा तो नहीं है सोच लिया तो थक गए तो अथक बनके रहना है पिर मम्मा ने कहा अपनी लाइव को ट्रांस्पेरंट बनाना है जिसको खुली किताब या खुला पोस्कार्ड कहते हैं लिफाफा नहीं बनाना है क्योंकि लिफाफे में थोड़ा सस्पेंस रहता है कि पता नहीं इसके अंदर क्या है तो इतना अंदर बाहर इसपश रहो पारदर्सी रहो जो मन में सोचो वही बोलो और वही करो तो उससे कभी बदलना नहीं है तो किसी के मन में संकल्प नहीं आएगा कि पता नहीं इनके मन में मेरे लिए क्या सोच चल रहा है पता नहीं इनके मन में क्या विचार चल रहा होगा तो इसलिए हमेशा इस पष्ट पारदर्सी रहना है अपने लाइव को खुली किताब बनाना है और जैसे करते करते कहते ना मा जो होती घर की पर्थम गुरू होती है तो मा मा भी मा सिक्षका भी और मा प्रथम गुरू भी एक बार मेरे से हसी निकल गई ऐसे कोई तो ममा ने बुलाया ममा ने कहा कि देखो ये देवताओं की हसी नहीं है क्योंकि यादत होती थी खिल खिला के हस देने की तो ममा ने कहा कि देवताएं सिर्फ मुश्क्राते हैं जोड से हसना ये भी एक विकार है कभी जोड से ब्रामनों को नहीं हसना है देवताएं कभी जोड से हसने क्या हाँ आसुरों के मुख जरूर मुचा हस जोड से तो ये एक विकार है जोड से हसना है इसको भी छोड़ देना है तो उस दिन से हम कभी जोड से नहीं हासे है क्योंकि ममा ने बता दिया कि देवताइं मुश्क्राएंगे इतने जोड से खिलकला के नहीं हासेंगे तो एक एक बात छोटी छोटी बात ममा सिखाती थी छोटी छोटी बात तो इस तरह से ममा हर एक चीज़ सिखाती थी, बोलना कैसे है, चलना कैसे है, उठना कैसे है, क्या कैसे करना है, तो वो ममा पूरा सिखाती थी, और मुझे बहुत अच्छा लगता था, और वैसे भी ममा को चलते फिरते ममा कहीं खड़ी होती थी, तो मैं जाकर के ममा के साथ ख कि तुमको अब सेवा पर जाना है और तुम्हारी डिमांड कानपूर के लिए बहुत है गंगे दादी आद करती है पत्र लिखती है कि मुझे वो हैंड्स बेज दो क्योंकि उन दिनों में यग्गी में हमी एक लोते रहे तो बाबा चलते फिरते बहुत महिमा और मुरली में महिमा करते थे मेरा नाम बाबा ने कभी नहीं लिया क्योंकि हमारे गाओं का नाम जो रेवना था तो हमेशा बाबा रेवना बच्ची कहते थे तो बाबा रेवना बच्ची रोना बच्ची करके बहुत सारी विश्यस्ता जो मैं भी नहीं समझ पाती थी लेकिन बाबा महिम करते थे, तो वो टेप में आता था, पहले टेप होती थी और वो टेप भरके आती थी, सभी सुनते थे, तो बहुत जगह से हुई, लेकिन मम्मा ने कहा देखो, फिर भी तुम कान पुर्जाओ, ऐसे डिमांड तो बहुत लोगों की है, तो मम्मा ने हमको प्यार से सिखाया, क अपने विचार नहीं रखना, कि मेरा विचार कहता है, या मैं मुझे मान मिले, मुझे सान मिले, मैं इतना करती हूँ, तो कोई मेरी महिमा करे, मम्मा ने का नहीं, और कभी-कभी तुम्हारे सामने पेपर आएगा, और लगेगा कि जो अच्छे इस्टुडेंट आते हैं, वो तो बड़ी बैने समझाती हैं, और जो साधारन आया, कोई बुड़ी माताएं आई, कोई जो है बुजुर्ग आया, अनपढ़ा आया, गरीब आया, तो कह देंगे जाओ तुम इनका कोर्स कराओ, तो एक दिन तुमारे मन में संकल पाएगा, कि अच्छे अच्छे को तो खुद समझाती हैं, और बुड़े ठड़े, और ये इन सब को भूनी पढ़ती है, पिसनी होती, भूनी होती है, मैंने कह दिया हाँ, तो दूसरी बैन कहती है, कि हाँ तो कर दिया, कैसे कचुल तो मैंने दाल लिया, चुछिल का उत्रीवी दाल को धो लिया, और धो करके उस दाल को थोड़ा सा कराई में गरम कर दिया, भून सी गई और तुरंट ग्राइंडर कर दिया, ग्राइंडर करके विगो के बढ़िया कच्छोरी मसारी अधर बना गेज दी, सब लोग हैरान हो मैंने का देखो मुझे ना नहीं करना, क्योंकि मम्मा ने सिखाया है, तो मैं कभी ना नहीं कर सकती हो, कैसे भी मैं पूरा करो दी, इसी तरह से चाहिए कोई स्टेशन से पास हो रहा हूं, समय कम हो, ट्रेन आने वाली हो, अगर कह दिया भूचन चाहिए, तो कैसे भी हमने तैयार करके अस्तर पहुंचाया, कान पूर्जे कोई भूखा ने लिए, अचानक कहने वाला भी, मैं तो दूजरा कहेगा, ट्रेन तो आरे इतनी जदी कैसे भूचन तैयार हो जाएगा, या चाह तैयार हो जाएगी, तो इस प्रेकार से लाइफ में चाह छोटा हो, चाह ब बिल्डिंग है, अपार्टमेंट में बहुत लोगे, और हर तरह का सयोग है, मिलना चलना है, तो मेरा नाम रख दिया था कि बित्या बेंतों हर दर्द की दवा है, हर मर्ज की दवा है, चाह सिलंडर का मोच, चाह कोई किसी पास कोई और दिखका तो, मैंने कभी नहीं सोचा मैं कहती थी, हाँ, मैं अभी आपको अपना सिलंडर दे देती हूँ, मैं देख लूँगी, आप पुरा कर लो, तो मैं चूले से निकाल के भी अपना सिलंडर दे देती हूँ, तो इसी प्रकार से किसी ने शरीट छोड़ दिया, तो उन्होंने समझा कि नहीं नहीं रतर महि मैं आये थे कि भेहिट किया तो है, तो कुछ जरूर होगा, पुजा वाला, तो उन्होंने कहा दीदी, मुझे कुछ चाहिए, और मेरी माँ ने शरीट छोड़ा है, तो लेटाना है, तो कुछ के पर लेटाना है, तो हमने का अच्छा ठीक है, आप एक काम परो, जब तक गा तो बर से लिख लो, और फिर तब आप हमसे कुछ मंगा लेना, तो मैंने दुकान वाले को फोन किया, मैंने का जल्दी से रिक्षा करके कुछ समय विजवाद, उपने नौकर से जो भी पैसा होगा, रिक्षे काम सब पूरा देंगे, तो कहने का मतलब, अगर मेरे से किसी न मैंने ना नहीं बोला कि नहीं हो सकता, तो हर प्रकार से जो ममा ने सीख दिया, वो काम हमने किया, और आज भी ममा की याद इतनी ताजी होती है, जिस प्रकार से जनौरी मास आता है, तो बाबा का दिन याद आता है, बाबा ठारा जनौरी अवियरत होएंगे, और जब जू मैं यहां से पार्टी लेके गई जाना था गंगे दादी जी को दादी ने कहा तुम चली जाओ पार्टी लेके चली गई और जब पार्टी को लौटके आना था और उनी दिनों में ममा की तबियत भी खराब थी ममा की इतनी तबियत खराब हो गई कि जो बॉंबे से रमेज भाई का फोन आया बाबा के पास कि बाबा ममा के लिए तो डॉक्टर ने जवाब दे दिया है कि तीन मैना चार मैना की है तो बाबा ने कहा ये तुम मुझे क्यूं बताते तो तुम ममा को बताओ अब विचार करो किसी को बताया जाए कि आपकी लाइफ तीन महिना की है तो वो तीन महिना की लाइफ में तो घबडा जाएगा अब मेरा क्या होगा चारो तरफ संकल चलेंगे इतना बड़ा यग्जी है इतनी सारी संभाल है ममा सबको देख रेक करती थी सुनाती थी समझाती थी तो ममा को लेकिन मम्मा बिलकुल अचल और अडोल थी, मम्मा को कोई फराकी नहीं पड़ा, क्योंकि मम्मा कहती थी कि हर गड़ी अंतिम गड़ी है, अंतिम गड़ी समझो, तो जो मम्मा सब को पाठ पड़ाती थी, वह अपने पर प्रैक्टिकल दिखाई दिया, और मम्मा हमेशा कहती थी कि हुकमी हुकम चला रहा है जो बाबा सिरी मत दे रहे वो मैं कर रही हूं जो वो करन करावनार नहीं कहती थी हुकमी हुकम चला रहा है और अगर कोई ममा की महिमा करता था तो ममा कहती थी यह तो पिता परसाद है जो उस पिता ने परसाद के रूप में दिया वो मही दे इसमें मेरा क्या है तो ऐसे ही मम्मा के अंदर इतनी दिड़ता थी ड्रामा पे इतना अटल निश्य था कि जो हो रा ड्रामा अनुसार पिर मम्मा जब मदुबन आ गई और वो लास्ट दिन था तब मेरी पार्टी की वापसी थी लेकिन इतना इसपस्ट बाबा ने भी नहीं बताया कि आज ही मम्मा जाएगी तो मम्मा इतनी बिमार थी मम्मा को उठा के तकिया लगा के बाबा ने बिठा दिया जो बाबा ने अपने हातों से अंगूर की बेर लगाई थी तो बहुत बड़ा बगीचा था जो अपना यह ना मेडिटेशन हाल यह साब अंगूर के बाबा ने उन अंगूरों को गत्ते के बॉक्स में भरके, मैंने पहली बाहर सीखा कि वो सड़े नहीं तो सूजा लेके मोटा छेद की अपने हाँ से, इसको हवा लगती रहेगी, और अंगूर के पत्तों के बीच में रखा कि उसको चोट न लगे अंगूरों को, फिर जितने भी सेवा केंद्र थे, बाबा ने साब जगा अंगूर बेजे, इतने अंगूर निकले, टोकरे के टोकरे बॉक्स भरबर के, फिर जहाए पार्टी के भाई बैन आये थे, और चाहे मधुबन के निवासी जो भी थे, तो बाबा ने कहा कि मम्मा आज अंगूर टूटा है, और आपको बच्चों को अपने हाथ से खिलाना है, तो इतनी ताकत मम्मा में नहीं थी, लेकिन लाश्ट दिन लाइन लगा करके, बाबा के मम्मा के हाथ में अंगूर रखती थी लच्छु दादी, और बाबा हाथ को सहारा देके मम्मा से दिलवाते थे, तो मम्मा ने अपने हाथ से सब को अंगूर दिया, अच्छे से दिया, और प्यार की दृष्टी दी, जब मेरी बारी आई दृष्टी लेके मम्मा के हाथ से अंगूर लेने का, तो मेरे से पूछा गंगे क्यों नहीं आई है तो मैंने का मामा जब मैं जाऊंगी तब उन्हों का मैं बाद में आऊंगी का अच्छा तो मेरी गंगे को याद देना मैंने का जी मामा मैं जरूर याद दूँगी लेकिन जनजन की टिकेट बनी थी तो बाबा ने कहा वो भले जा सकते ममा से मिल लिया ममा ने विदाई दे दिया वो भले जा सकते है तो हम तो चले आए हमारे ट्रेंड का टाइम उसके बाद ही ममा ने शरीर छोड़ा जब ममा ने सरीर छोड़ा तो एक आश्यरे जनक बच्चों के लिए बात हो गई पर बाबा ने कहा कि किसी को रोना नहीं है कोई ममा के लिए आंसू नहीं बहाएगा सबको पका कर दिया और चलो बचे अभी थोड़ी देर में ममा को इश्ट्रि आल में रखेंगे और वहीं सब योग लगाओ और बाबा भी योग लगाएगा बाबा भी आल्माइटी से लड़ाई करेगा कि मेरे बच्चों की माँ को क्यूं ले लिया तुमने मा को क्यूं बुला लिया वापस करो तो यह तो पता है कि वो शरीर रहने लाइक नहीं है लेकिन बाबा ने सब की बुद्धी को इस तरह से बांध दिया और सब इसी योग में बैठे हैं बाबा कर हाँ बच्चे इतना योग लगाओ कि मेरी माँ को बाबा वापस करो और देखना लालमाइटी वापस करेगा तो लाश्ट तक यही चलता रहा बाबा कहें मैं भी करता हूं मैं भी योग लगाता हूं कि मेरी माँ बच्चों की माँ को भेजो तो किसी ने एक आंसू नहीं बहाए लास्ट तक बावाने का बचे कभी होपलेस नहीं हो ना चिता से भी उठके तुम्हारी मां आ सकती है फिर उसके बाद में एक बहन आई उसका ममा से बहुत प्यार था मुझे नाम भी याद है तो वो वहीं गेट से जैसे होता ना रोना शुरू कर दिया तो बावा ने उसको जाके बहुत सीरियस रूप में कहा तुम यहां परचानी करने आई हो मना आप सोस प्रगट करने आई हो वचारी चुप हो गई तो ममा के प्रती बावा ने किसी को आशु नहीं बहाने दिया तो जैसे ममा अचल थी अडोल थी और निश्य था ड्रामा में तो सब बच्चों को भी फिर बावा ने पाठ पड़ाया तो इस तरह ममा का जो लाश्ट दर्सन था वो भी हमको मिला ममा के हाथों से ही प्रशाद मिला जब साथ मेरे छे मेना तब तो बहुत टोलियां खाई लेकिन ये ममा के हाथ से अंतिम भी मिला तिसले मैं समझती हूँ कि मेरा बहुत-बहुत सभाग्य था तिसले जो मा की पालना मिली है बाबा की पालना मिली है तो ऐसे ही कहेंगे कि समय रहते संगम युक पर बाबा ने हमको चुन लिया जो सब की पालना मुझे मिली एक-एक मारतियों की मिली हमारा यग्य उसमें भरपूर था साब दादियां सब दीदियां बाबा मम्मा सभी दादे तो ऐसा कोई नहीं रहा जिसको की मैंने इन आखों से परिवार को न देखा हूँ और हरेक में हरेक विशेष्टा है तो हरेक में होता था जैसे हमारी बड़ी दीदी की माँ कोई मदर थी जो बाबा का रूम है माँ कुर्ची डाल के बार बैठी रहती थी और बाबा ने सब बैरनों को बोला था दादियों को कि कुई न मदर को जो कोई भाषण करना सिखा देगा तो इनाम में मैं गिफ्ट में वो दूगा चांदी का गिलास लेकिन वो भाषण करना कोई नहीं सिखा पाया और उनकी क्यादा है जो कोई उनके सामने से पास होता था, गुझरता था, पहचान है, नहीं है, वो उसको प्यार से बुलाती थी, बिठरी इधार आओ, बिठरी इधार आओ, तो जब बुलाया जी, कहती ही, तुझे देख तुझे जीवन में सफलता पानी है, तो कौन कहेगा मुझे नहींbaj संच होना है तो कहतीती ती तीन बातें याद रखो मर मर जुक जुक और सिख सिख कभी मूँ से न मिले कि क्या हमी मरते रहेंगे हमी को दबाया जाएगा उनको तो कुछ नहीं कहते उनको तो सिर चड़ाया हुआ है हम ही को कहा जाता है तो कहती थी मर मर हर बात में मर के चलो और हमेशा जुक के चलो जो जुकता है ना तो वो दूसरों को भी उठा लेता है तो कहती हमेशा जुक के चलो और तीसरा सब से सीखो इसलिए दत्ता तरही का मिसाल है कि उन्होंने 24 गुरू किये तो एक-एक से सीखना है तो ऐसे यग्ये में हर एक से जो पालना लिया है वो आज दिन तक भी जीवन में काम आ रहा है और वो पालना ही है जो चल रहा है कई लोग कहते हैं कि पुराने जमाने के लोग ना देशी की खाते हैं और वो बढ़ापे में तभी तना काम कार लेते हैं तो मुझे भी जो मम्मा ने बाबा ने सभी परिवार ने एक सुद्ध घी कहें सुद्ध प्यार कहें सुद्ध ग्यान कहें अथवभार कहें जो सब कुछ किया तो वो पालना मुझे चला रही है और एक बात मुझे भूल गया जब मम्मा मुझे बिदाई दे रही थी कानपूर आने के लिए कौन जा रहा है कौन खरा है कौन आ रहा कौन बैठा है का इतना तो याद रखोगी तो यही तुम सुनाना कि कलियुक जा रहा है तो कलियों को पर समझा देना सतियों का आ रहा है तो सतीक पर समझा देना और चल क्या रहा है संगाम युग